मैंने कहा था ना मेरे मायके वालों के लिए बढ़िया नाश्ता लेकर आना।
अब हाँ तो लाया तो था,
अच्छा, समोसे कौन सा बढ़िया नाश्ता होता है?
तो और क्या लाता?
क्यों, जरा सा और आगे जाने में तुम्हारे पैरों में दर्द हो गया था क्या? बढ़िया पेस्ट्री ला सकते थे, ब्रेड पकौड़े, नमकीन गुजिया, कितना कुछ ला सकते थे, लेकिन लाए क्या? वही सड़े भूसे समोसे।
सड़े नहीं थे, एकदम ताजे थे तनु, तुम्हारी कसम, मैंने खुद देखे थे बनते हुए।
एकदम चुप हो जाओ। हे भगवान, मेरी तो किस्मत ही फूट गई इस लल्लू से शादी करके। तुम एक काम करो, भाग जाओ यहाँ से, मेरा माथा बहुत गर्म है, अगर और मेरे सामने खड़े रहे ना तो। अपनी पत्नी तन्नू का गुस्सा देखकर बेचारा शिबू वहां से भाग खड़ा हुआ। शिबू एक सीधा साधा आदमी था, पर उसकी पत्नी तन्नू बड़ी खतरनाक औरत थी। तन्नू से मार खाने के बाद बेचारा शिबू घर के सामने वाले पार्क में जाकर बैठ गया। वहां बैठकर वो अपनी किस्मत को कोसी रहा था कि अचानक उसकी पीठ पर एक जोरदार मुक्का पड़ा।
आ,
एक नंबर के कामचोर हो, घर से निकले तो यहां आकर पसर गए। सब्जी कौन लेकर आएगा?
आ, आ, जा रहा हूं, जा रहा हूं।
बेचारा शिबू अपनी टेढ़ी पीठ लेकर बाजार की तरफ चला जा रहा था और मन ही मन बड़बड़ाए जा रहा था।
हे प्रभु, ये किस चांडाल को मेरे पल्ले बांध दिया आपने। अरे यार, किसकी बीवी होती है ऐसी? दुनिया भर में यही पिशाचनी मिली थी आपको मेरे लिए।
शिबू का मुंह उतरा हुआ था। वो धीरे धीरे आगे बढ़ ही रहा था कि तभी किसी ने उसके कंधे पर हाथ रखा। शिबू ने सोचा कि उसकी पत्नी तनु, लेकिन तभी उसके कानों में आवाज पड़ी।
ओए शिबू, ओए कहाँ जा रहा है बे? और इतना घबराया हुआ ऐसा क्यों है? <laughs> अरे <laughs> केतन तू, मुझे लगा। क्या लगा कि भाभी फिर आ गई तुझे पीटने हैं? बोल बोल बोल। उड़ा ले बेटा, मेरा मजाक उड़ा ले, तुझे गलती कर दी बता के यार। अच्छा सॉरी भाई, वैसे क्या आज फिर से पिटा है तू, हैं? हाँ यार, जब देखो हाथ उठा देती है धोबन की तरह। अबे तो छोड़ क्यों नहीं देता उसे, हैं? क्यों उस धोबन का कुत्ता बना हुआ है? अबे अगर छोड़ने की बात करूंगा ना तो फिर वो मुझे छोड़ेगी नहीं, तोड़ देगी। हम्म, तो फिर कुछ ऐसा करना पड़ेगा कि वो तुझे खुद ही छोड़कर चली जाए। है? ऐसा हो सकता है क्या? तेरे पास कोई आइडिया है क्या? हाँ है ना, तू दूसरी शादी कर ले, फिर वो गुस्से में तुझे छोड़कर चली जाएगी।
केतन बहुत ही खुराफाती आदमी था, लेकिन इस बार उसकी राय शिबू को भी पसंद आ गई थी। वो उसी दिन से अपने लिए नई पत्नी की तलाश में जुट गया। फिर कुछ दिनों बाद पार्क में उसे एक लड़की नजर आई जिसके बाल बहुत ही घने और लंबे थे। और फिर
उफ, क्या लड़की है यार, इतने गहरे घने काले बाल और ऊपर से क्या प्यारी सूरत है इसकी। हाँ हाँ यही है वो, इसी को बनाऊंगा तन्नू की सौतन। अगर ऐसा हो गया ना तो कसम से तन्नू तो जल भुनकर मरी जाएगी। ओहो, कितने प्यारे बाल हैं इसके। और एक वो चुड़ैल गिनकर छह बाल लिए घूमती है सिर पर है।
शिबू ने उस लड़की से हाय हेलो की और फिर उसके बालों की तारीफ करना शुरू कर दिया। फिर एक दिन शिबू ने उसे शादी का प्रस्ताव दे ही दिया, जिसे मोहिनी ने स्वीकार भी कर लिया।
वक्रतुंड महाकाया सूर्यकोटि संप्रभा।
और फिर कहाँ मर गए थे सारा दिन?
ए, तमीज से बात कर, मैं शादी करने गया था। ये देख, ये है मोहिनी, तेरी सौतन। आज से ये इसी घर में रहेगी, और अगर तुझे मंजूर नहीं तो चली जा अपने मायके।
ये सुनकर तन्नू की आंखों में खून उतर आया और अगले ही पल शिबू की गर्दन उसके हाथों में थी। उधर मोहिनी अपने पति को बचाने की कोशिश करने लगी, लेकिन तन्नू ने उसे भी एक घुसा मारकर बेहोश कर दिया।
तेरी हिम्मत कैसी हुई मोहिनी पर हाथ उठाने की? देख तन्नू, तू चाहे तो मार मार कर मेरी जान ले ले, लेकिन मैं अब मोहिनी से ही प्यार करूंगा।
शिबू का इतना कहना ही था कि तन्नू ने उसकी गर्दन पकड़कर कि शिबू की सांस ही अटक गई। मेरे पति से दूर हट जा चुड़ैल, इतना कहकर तन्नू ने मोहिनी के बाल पकड़ लिए। तभी अचानक वो लंबी सांस लेकर बिस्तर से उठ बैठी। हे भगवान, ये क्या सपना देखा मैंने? तन्नू ने बगल में देखा तो उसका पति शिबू आराम से सो रहा था। उसने प्यार से शिबू के माथे पर हाथ फेरा। तभी शिबू भी डर कर उठ बैठा।
है, कुछ चाहिए क्या, या मैं कुछ भूल गया? I am sorry, माफ कर दो मुझे।
अच्छा ये बताओ, तुम्हें मेरे बाल कैसे लगते हैं?
<laughs> बहुत ही प्यारे, बहुत ही अच्छे, पर पर हुआ क्या
कुछ नहीं, आज से मैं कसम खाती हूँ तुम्हें कभी नहीं मारूंगी, पर उस केतन से दूर रहना, समझे?
है? कौन केतन?
कुछ नहीं, सो जाओ। उस दिन पहली बार शिबू और तनु एक साथ मुस्कुरा रहे थे। बहुत अरमानों के साथ सुशीला ने अपने इकलौते बेटे मोहित की शादी महिमा से की थी। महिमा और मोहित की मुलाकात एक रेस्टोरेंट में हुई थी। तभी उन दोनों के मिलने की शुरुआत हुई। मोहित के माता पिता दोनों को महिमा अच्छी लगी और एक हफ्ते पहले उन्होंने इनकी शादी करा दी। ये लीजिए आप दोनों की गर्मा गर्म चाय और ये पनीर के पकौड़े। बहू, तुमने तो आते ही पूरी रसोई संभाल ली, पर तुम्हारे बाबूजी को मैं इतना तेल वाला खाना नहीं देती हूँ। क्या मम्मी जी, बाबूजी इतने जवान और हैंडसम हैं, आप ऑयली फूड क्यों नहीं देते हो? क्यों बाबूजी, आपको ये पकौड़े नहीं खाने अपनी प्यारी सी बहू के हाथ के?
हाँ हाँ, मैं तो जरूर खाऊंगा सुशीला। अब से तुम मुझे रोकना बंद कर दो। अब मेरी बहू आ गई है, ये मेरा पूरा ख्याल रखेगी। वैसे बहू, तुम्हारी बातों से तो मेरी उम्र दस साल और बढ़ गई। <laughs>
और क्या बाबूजी, चार दिन की जिंदगी है, खाओ पियो मजे करो, कोई वहम मत किया करो। सुशीला को अपनी बहू का ससुर के साथ इस तरह का व्यवहार कुछ ठीक नहीं लगा, पर उस समय सुशीला चुप रही। उधर बहू की बातें सुनकर ससुर मदन लाल हवा में उड़ने लगा।
अभी तो मैं जवान हूँ, ओहो, अभी तो मैं जवान हूँ।
अभी थोड़ा आपको अपना ड्रेस का स्टाइल चेंज करना होगा बाबूजी। बालों में कलर करवाइए, पार्लर से फेशियल और मसाज। अगर कहोगे तो मैं कर दूंगी। <laughs> मैं ऐसी मसाज करूंगी कि आप फिर मेरे से ही मसाज करवाओगे। करूं क्या?
अभी नहीं, जब सब चले जाएंगे, घर पर कोई नहीं होगा, तब तुम मेरी मसाज करना बहुरानी।
दोनों के बीच में क्या खिचड़ी पक रही थी इस बात से सुशीला और मोहित दोनों अनजान थे।
अरे क्या हुआ महिमा, तुम अभी तक तैयार नहीं हुई? आज तो हमें शादी में जाना है ना। मम्मी तो कब की तैयार हो गई है, मैं भी बस तैयार हो रहा हूँ। चलो तुम भी तैयार हो जाओ, पहले ही बहुत लेट हो गया है।
मोहित, मेरे सिर में बहुत दर्द हो रहा है, मैं शादी में नहीं जा पाऊंगी। प्लीज तुम माँ जी और बाबूजी तीनों चले जाओ।
क्या तुम्हें सिर में दर्द है? एक काम करता हूँ, हम शादी में जाने का प्लान कैंसिल कर देते हैं। तुम चलो, मैं तुम्हें डॉक्टर से दवाई दिलवा लाता हूँ, अभी डॉक्टर बैठा होगा।
नहीं नहीं, मैं ठीक हो जाऊंगी, कुछ देर सोकर देखती हूँ। मेरी वजह से तुम लोग जाना कैंसिल मत करो, अगर ज्यादा परेशानी होगी तो मैं फोन कर दूंगी।
ठीक है, अपना ख्याल रखना, हम जल्दी आ जाएंगे।
मोहित तैयार होकर माँ को बताता है। उधर मदन लाल भी जाने के लिए मना कर देता है। क्या बहू भी नहीं जा रही? तुम भी बोल रहे हो घुटनों में दर्द है।
अच्छा है, पापा घर पर होंगे तो महिमा को सहारा रहेगा। माँ तुम और मैं ही चलते हैं। हाँ हाँ, तुम दोनों जाओ, मैं बहू के साथ हूँ, अगर कोई परेशानी होगी तो देख लूंगा मैं।
सुशीला को कुछ ठीक नहीं लग रहा था, पर वो बेटे के सामने क्या बोलती। वो दोनों शादी में चले गए और बस महिमा को तो इसी बात का इंतजार था। उसने चालाकी से मदन लाल को अपने प्रेम के जाल में फंसा लिया। मैं जानती हूँ आपको वो प्यार माँ जी से कभी नहीं मिला जो मैं आपको दे सकती हूँ, पर बदले में मुझे क्या मिलेगा?
क्या चाहिए बोलो, तुम जो भी मांगो मैं तुम्हें लाकर दूंगा।
अपनी वसीयत मेरे नाम कर दो, फिर मैं आपको किसी चीज की कोई कमी नहीं होने दूंगी।
ठीक है, वसीयत के कागज सुशीला की अलमारी में, अगले एक दो दिन में मैं ये काम कर दूंगा।
अगले एक दो दिन तक महिमा ने अपने ससुर से बात करनी बंद कर दी। अब ससुर परेशान हो गया।
क्या बात है महिमा, तुम मेरे से बात नहीं कर रही हो? मुझसे कोई गलती हुई है क्या? तुमने मुझे वो प्यार देना बंद कर दिया जो तुमने दिया था।
आप भी तो अपना वादा भूल गए जो आपने मुझसे किया था। मेरा मतलब है, आपने कहा था कि आप एक दो दिन में अपनी प्रॉपर्टी मेरे नाम कर दोगे, पर आपने ऐसा नहीं किया।
अच्छा हाँ ठीक है, मैं ये काम आज ही कर दूंगा। आज मोहित भी घर पर नहीं है, बाहर गया है, देर से लौटेगा। उसके पीछे ही ये काम हो जाए तो सही है। मैं कागजात लेकर आता हूँ।
महिमा मन ही मन बहुत खुश हो रही थी। मदन लाल अपने कमरे में जाता है और सुशीला से वसीयत के पेपर मांगता है। क्या आप ये सारी जायदाद बहू के नाम कर रहे हो? पर ये तो हमें अपने बेटे मोहित के नाम करनी है ना।
नहीं, अब इन पर बहू का नाम होगा। मैं अपनी सारी प्रॉपर्टी अपनी बहू महिमा के नाम कर रहा हूँ।
पर तुम ऐसा कर क्यों रहे हो? तभी महिमा भी कमरे में आ जाती है और सुशीला के सामने ही अश्लील तरह से अपने ससुर को गले लगाती है। वो ऐसा है ना माँ जी, आप बूढ़ी हो गई हो और ससुर जी तो अभी भी पूरे जवान हैं। इस बात की परख तो मैं कर चुकी हूँ। ससुर जी को अगर मुझसे कुछ पाना है तो उन्हें भी तो मुझे कुछ देना होगा ना, इसलिए ये सारी प्रॉपर्टी अब मेरे नाम होगी। ऐसा समझ लो कि अब मैं तुम्हारी सौतन बन गई हूँ और मैंने तुम्हारे पति को तुमसे छीन लिया है। क्यों ससुर जी? छी, मुझे घिन आ रही है तुम्हें अपनी बहू कहते हुए। तुम बहू के नाम पर कलंक हो। मैं जानती हूँ तुमने ये प्रॉपर्टी पाने के लिए इन्हें अपने जाल में फंसा लिया है। सुनो सुनो, अभी भी समय है, इस गिरी हुई औरत के लिए अपना सब कुछ बर्बाद मत करो। मोहित आने वाला होगा, फिर हम इसे घर से निकाल देंगे। मैं मोहित को सब कुछ सच सच बता दूंगी। एक काम करती हूँ, मैं मोहित को अभी फोन मिलाती हूँ, तुम्हारी काली करतूत उसे बता कर रहूंगी। तभी महिमा सुशीला की गर्दन दबाने लगती है। बता, बोलेगी अपने बेटे को या तेरी गर्दन दबा दूं? तभी बाहर से गेट बजने की आवाज आती है।
महिमा बहू, लगता है मोहित आ गया। छोड़ दो सुशीला को।
सुन बुढ़िया, तेरा बेटा आ गया है। अब उसे ये थोड़ी बताएगी कि मेरा बाबूजी का गैर संबंध है और मैं तेरी सौतन बन गई हूँ। ये सुनकर वो अपने आप को मार देगा। फिर तू अपने बेटे की याद में रोते रहना। अगर तू ये चाहती है तो जा, जाकर अपने बेटे को सच कह। है हिम्मत? घबराओ नहीं बाबूजी, ये अपने बेटे से कुछ नहीं कहेगी। सुशीला जानती थी उसका बेटा ये बात कभी बर्दाश्त नहीं कर पाएगा, इसलिए वो उस समय चुप हो जाती है। महिमा का एक दोस्त मनोहर रोजाना उससे मिलने घर आने लगा। जैसे ही मोहित जाता, मनोहर पीछे से घर आ जाता। अब ये बात मदन लाल को खटकने लगी और एक दिन,
बहू, मुझे मनोहर का आना बिल्कुल पसंद नहीं है। मनोहर, तुम यहाँ नहीं आया करो। मैं इसका बॉयफ्रेंड हूँ, जब मर्जी आऊंगा। तुम होते कौन हो मुझे रोकने वाले?
हाँ ये मेरा बॉयफ्रेंड है और मैंने इसे यहाँ बुलाया है, इसलिए मेरे कहने से ही ये यहाँ से जाएगा। और एक बात, वो पेपर भी जल्दी से ला कर दो। मैंने तुम्हें कहा था ना कि मुझे उस वसीयत पर अपना नाम चाहिए।
अब तो मैं तुम्हें एक फूटी कौड़ी भी नहीं दूंगा। वसीयत तो दूर की बात रही। तुम गलत हो, ये मुझे पता चल गया। तुमने मुझे भी गलत रास्ते पर चलाया, पर अब मेरी आंखें खुल गई हैं। मैं गलत का साथ नहीं दूंगा। बेबी, ये बुड्ढा तो बहुत बोलता है। तुम्हें लगता है ये प्रॉपर्टी तुम्हारे नाम करेगा?
क्यों नहीं करेगा? पकड़ो दोनों पति पत्नी को और करवाओ जबरदस्ती वसीयत पर साइन, इससे पहले कि इनका बेटा वापस आए। उसके बाद इन सब पर अत्याचार का आरोप लगाकर जेल भिजवा दूंगी और फिर तुम और मैं मिलकर पूरी प्रॉपर्टी पर राज करेंगे। महिमा और मनोहर मदनलाल और सुशीला को पकड़ लेते हैं। छोड़ो हमें, छोड़ो।
सुशीला, मुझे माफ कर दो, आज मेरी वजह से ये सब हुआ।
तभी मोहित पुलिस को लेकर आ जाता है। पुलिस दरवाजा खटखटाती है। महिमा और मनोहर घबरा जाते हैं। महिमा अपने आप को बचाने का नाटक करती है, पर मोहित को सारी सच्चाई पता थी।
मोहित, मोहित अच्छा हुआ आप आ गए, नहीं तो माँ बाबूजी मुझे जान से मार रहे थे। मोहित महिमा को जोरदार थप्पड़ लगाता है।
बस करो महिमा, और कितना झूठ बोलोगी? तुमने हमारी जिंदगी नरक बना दी है, हमारे हंसते खेलते स्वर्ग जैसे घर को बर्बाद कर दिया। बाबूजी ने मुझे कल रात ही सब कुछ सच सच बता दिया है। मैं तो बस सबूत का इंतजार कर रहा था जो मुझे मिल गया। इंस्पेक्टर साहब, इस औरत को ले जाइए और कड़ी से कड़ी सजा दीजिए।
नहीं नहीं, मुझे माफ कर दो मोहित, मुझसे गलती हो गई।
मैं तुम्हें माफ कर देता, पर तुमने अपने बॉयफ्रेंड के साथ मिलकर मेरे माँ बाप को मारने की कोशिश की, उसके लिए मैं तुम्हें कभी माफ नहीं करूंगा।
महिमा और उसके बॉयफ्रेंड मनोहर को पुलिस पकड़ कर ले जाती है। मदन लाल को अपनी गलती का एहसास पहले ही हो चुका था, इसलिए उसने अपने बेटे और पत्नी से माफी मांगी। मोहित और सुमित्रा मदन लाल को माफ कर देते हैं और महिमा को सजा हो जाती है।